ग्रेह मंत्री अमिश्या का बड़ा बयान सामने आया है उन्होंने कहा है कि कमल का बटन इतनी जोट से दबाना कि करंट इटली में जाका लगे उन्होंने कहा कि आपका एक एक वोट परिवार राज्य और राम राम राज्य की लड़ाई में राम राज्य को जा रहा है अमिशा ने माराश्र के अमरावती में रैली को संबोधित किया और इस बीच उन्होंने कहा कि आपका वोट एक एक वोट जो है वो रामराज्य के लिए जा रहा है और कमल का बटन इत्ती तेज दबाएं कि यहां से आवाज जो है वो इटली तक जाए कि आने वाली 26 तारीक को कमल के निजान पर बटन दबाएंगे क्या खुर्सी लेकर खड़े वो भी बोले दबाएंगे जरा खुर्सी उठा कर बोलो दबाओंगे भाई और बेहनों नमनी तराना के नाम के सामने कमल का निजान है उसको बटन तो दबाना है मगर अमरावती वालो इतनी जोड से दबाना है कि बटन अमरावती में दबे और करंट इटली में लगे और बड़ी खबर आ रहे है दिल्ली से दिल्ली में इंडिया गेट के सामने आइस्क्रीम बेच रहे है लड़के पर चाकू से हमला किया गया है अस्पिताल में इलाज के दौरान लड़के की मौत हो गई है पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्त मॉर्टम के लिए भेज दिया है CCTV की मदद से आरोपियों के तलाश की जा रही है तो बड़ी खबर ये दिल्ली से है जहां पर एक इंडिया गेट पर आइस्क्रीम बेचने वाले लड़के की बहुत की खबर सामने आ रही है जानकारी मिल पा रही है कि जैसे उसे चाकू मारा गया उसे अस्पताल में बढ़ती करवाया गया लेकिन इलाज के दौरान उसकी बहुत हो गई है फिलाज CCTV फोटेज खंगाली जा रही है कि आखिर वो आरोपी कौन थे उनकी तलाश की जा रही है अमेठी से चुनाव तो राहूल गांधी ही लड़ेंगे लेकिन उनकी उम्मीदवारी का ऐलाज 26 अपरेल के बाद हो सकता है क्योंकि 26 अपरेल को केरल की वायनाड लोगसबा सीट पर वोट डाले जाएंगे और राहूल गांधी केरल की इसी होट सीट से चुनावी मैदान में सूत्रों के मताबिक कौनग्रेस ने ये फ्लैन बनाया कि 26 अपरेल को केरल की वायनाड लोगसबा सीट पर वोट डाले जाने के बाद वो अमेठी और राय बरेली से उम्मीदवारों का एलान करेगी लगा गया था कि इसी वज़ा से कौनग्रेस ने सिर्फ अमेठी और राय बरेली सीट पर अब तक अपने दावेदारों का आइलान नहीं किया जबकि वो यूपी की बाकी सभी सीटों पर प्रित्याशी तैग कर चुकी है अमेठी लोगसवा सीट पर नामांकन की शुरुवाद 26 अप्रेल से होगी मतलब जिस तारिक तो केरल की वायनाट सीट पर वोटिंग होगी ठीक उसी दिन से अमेठी में नामांकन का सिलसला शुरू हो जाएगा लेकिन वहां लगे रोबर्ट वाडरा के पोस्टरों को देखकर ये आशंका चताई जाने लगी कि अमेठी में उम्मीदवारी को लेकर गांधी परिवार में ही दोफाड हो गई जैसे ही इन पोस्टरों पर लोगों का ध्यान गया बीजेपी ने इस दरार को खाई में बदलने की ठान ली अमेठी लोगसबा सीट से प्रत्याशी और मौजूदा सांसेट स्मिथी रानी तो रोबर्ट वाडरा पर बुरी तरह हमलावर हो गए और यह केरड दाला कि गांगरेस अब राहूल गांधी के बाद उनके जीजा यानी रॉबर्ट वाडरा को अमेठी की जनता पर थोपने की प्लैनिंग में जुटी है इस दोरान उनोंने लोगों को अपनी जमीन के कागज़ चिपाने की नसियत तक दे डाली क्योंकि रॉबर्ट वाटरा और उनकी कंपनी पर कई किसानों की जमीन हडपने क्या रोब लगे थे यूपी की अमेठी लोगसबा सीट हमेशा से गांधी परिवार का गड़ मानी जाती रही है मान 2019 में राहूल गांधी ने कॉंग्रेस की टिकेट पर चुनाव लड़ा था हाला कि तब उन्हें बीजेपी की स्मृति इरानी ने हरा दिया था और माना जा रहा है कि इन दोनों नेताओं के बीच 2019 जैसी टक्कर ही 2024 में भी देखने को मिल सकती है और प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार भी थी मैं तब नहीं डरी तो अब क्या खाक डरूंगी उन्होंने कहा कि मैं स्वगंध खाती हूँ कि अगले 5 साल में कॉंग्रेस का एक भी गुंडा अमेठी में देहने नहीं दूँगी उन्होंने कॉंग्रेस पर अपने कारेकरम में गुंडे भेजने का भी आरुप लगाया अगर राहूल जी तक तेरी आवाज पहुच रही हो तो उनको बदलाना चाहती हूँ मैं अमेठी चुनाओ लड़ने तबाई जब आपकी माताजी की पेंडर में सरकार थी मैं तब नहीं डरी अब क्या खाग डराओगे पहले तबाई जब प्रदेश में सपा की सरकार थी अब क्या खाग डराओगे कि सवगन खाग यूँ आज याने वाले पात साल में एक भी कांगरेस का गुंडा अमेठी लोगसभा चेक्ट में अब रह नहीं पाएगा प्रदेश की अमेठी लोगसभा सीट से रॉबर्ट वाडरा के चुनाव लडने की खबने सामने आने के बाद कॉंग्रेस में ही फूट पड़ती नजर आने लगी चर्चा थी कि यूपी की इस होट सीट से कॉंग्रेस राहूल गांधी को दाविदार बना सकती है लेकिन इस बीच महां उनके जीजा यानि रॉबर्ट वाडरा को प्रत्याशी बना जाने के लिए लगाये गए कुछ पोस्टरों से सियासी गर्मी बढ़ गए प्रत्याशी बनाने की मांग करते हुए पोस्टर तक लगा डाले इन पोस्टरों में मांग की गई है कि अमेठी की जनता करे पुकार रॉबर्ट वाडरा आपकी बार अमेठी यूपी की होट सीटों में एक गिनी जाती है और वो इसलिए क्योंकि इस लोगसबा सीट को कॉंग्रेस का गढ़ का जाता राजनीती करने वाली कॉंग्रेस दे समाजिक न्याई की मुलभूत भावना की भी हत्या कर दी उन्हेंने कहा कि कॉंग्रेस HC, ST और OBC से आरक्षन छीनना चाहती है उन्हेंने कहा कि तेलंगाना के एक कॉंग्रेस से मुख्यमंत्री ने अभिनाम लेकर कहा है कि वो मुस्लिमों को आरक्षन दिलबा कर रहेंगे कॉंग्रेस अपने वोट बैंक को खुश करने के किसी भी हब तक जा सकती है उन्होंने कहा कि जब केंदर में कॉंग्रेस से सरकार बनी थी तब उन्होंने सबसे पहले आंधर प्रदेश में धर्म आधारी तारक्षुन की शुरुवात की थी OBC वर्क की सबसे बड़ी दुश्मन है कॉंग्रेस जिसने OBC से उनका हक्षिन लिया है कॉंग्रेस ने सामाजी की न्याय की हत्या की है कॉंग्रेस ने संभीधान की भावना को ठोकर पहुंचाई है कॉंग्रेस ने बाबा साहब का गोर अपमान किया है आरक्षन चोरी करने के कागा जो खेल खेल रहे हो उसे लूटने का खेल खेल रहे हो आपके ये खेल बंद करने के लिए हमेशा बंद करने के लिए आपके मनसूमों को हमेशा हमेशा ताला लगाने के लिए मोधी को चार सो पार चाहिए अटने के लिए घच आपके मनस्टाइबस में जर खेल रहे हो इस हमेशा जर रहे हो खेल रहे हो सब्साखके में बंद का जर रहे हो कि अजल रहे हो झाल झाल